कि अज़िए नमस्कार में आना मुतकर्ष है आप लाइफ देखना शुरू कर चुके हैं विहार विधान मंडल का बजट सत राज से शुरू हो गया है और देखिए काफी हंगामेदार भी नज़र आ रहा है और ऐसे में तमाम पार्टियां अपना दंखम दिखाने के लिए अपने विधायकों के साथ बैठक कर रही है और इसी करी में जेदिव के द्वारा बैठक बुलाई गई है विधायक दल की बैठक बुलाई गई है जिसमें तमाम नेता जो है वो पहुंच रहे हैं ये बैठक बेहार सरकार के मंत्री अशोग चौद्री के घर पे बुलाया गया जहाब तमाम तस्वीर देख रहा है किस तरीके से जो वधायक हैं मंत्री हैं तमाम नेता जो हैं वह पहुंच रहे हैं ऐसे में कई मुद्दों को लेकर अंदर बातें भी होनी है और देखिए किस तरीके से जब बहार सरकार के मंतरी श्रवन कुमार वहां पहुंचे तो क्या कुछ वो कह रहे हैं। जब सत्र चलता है तो किस तरीके से विधायकों की उपस्थिती अनिवारे होती है। जो सदन में सवाल रखेगा उसको किस तरीके से जवाब देना है विपक्स के तमाम मुद्दों को लेकर किस तरीके से चर्चा करना है तमाम मुद्दों को लेकर अंदर बैठक होगी। देखे ये बैठक इसलिए भी एहम होती है क्योंकि तमाम पाटी अपनी स्ट्राटजी के साथ काम करती है और ऐसे में जब बजट सत्र हो बिहार विधान मंदल का और जब वित मंतरी जेदियू कोटे से हैं तो सवाल ये जरूर होता है कि किस तरीके का बजट होगा तो तमा बैयार सरकार के मंतरी जो जेदियू कोटे से हैं वो मौजूत रहेंगे काफी हंगामेदार रहेगा इस बार का बजट सत्र और ये हंगामेदार इसलिए भी होगा क्योंकि ये महागड़बंदन की सरकार का पहला बजट सत्र है और विपक्ष में बीजेपी है क्योंकि उद्दों को लेकर निशाना साथेगी पहले भी बीजेपी ने साफ कह दिया है कि सरकार को लगतार शराबंदी कानून को लेकर बढ़ते बहार में अप्राद को लेकर सिक्षक अभियर्थियों को लेकर तमाम उद्दे को लेकर सरकार से सवाल करेगी तो इन तमाम उद्दे को लेकर जवाब कैसे देना है इन तमाम चीजों की तयारी आज जेदियू के विधायक दल के बैठक में होनी है अब तस्वीरे देख सकते हैं किस तरीके से मंतरी शोक चौदरी के घर पर तमाम विधायक पहुंच रहे हैं केवल विधायक ही नहीं परिशद के जो सदस्य हैं जेदियू के वो भी पहुंच रहे हैं मंत्रिकन पहुंच रहे हैं इसी बीच क्या कुछ कह रहे थे श्रवन कुमार आपने पूरा बयान सुना फिलाल खोर में से नहीं आप हमारे साथ बने रहें हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल सेल कर ले बहुत बहुत धन्य बाद